हेलो फ्रेंड्स, मैं रोहित सर स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से Become Teacher पे। I hope कि आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। जितने भी स्टूडेंट्स B.Ed entrance की तैयारी करना चाहते हैं और तैयारी में जुट भी गए होंगे, क्योंकि आप सभी का 9 अप्रैल से फॉर्म फिल स्टार्ट हो रहा है। उससे पहले एक जानकारी मुझे देनी है आप सभी के लिए, क्योंकि अ, कई सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि उस समय जब फॉर्म फिल करने जाते हैं तो अचानक से Documents की बहुत सारी परेशानी का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से फॉर्म भरने में उनको तकलीफ होती है और छूट भी जाती है, बहुत सारे प्रॉब्लम आती है। तो आज उन्हीं विषय पे बात करेंगे कि आप लोग अपना फॉर्म फिल अ, करने से पहले ये सब सारी चीज़ें जानकारी एक बार देख लें। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी नए स्टूडेंट्स हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर दीजिए और अपने मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले थोड़ा सा एलिजिबिलिटी समझ लीजिए क्या है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि 2 वर्षीय B.Ed प्रवेश परीक्षा वैसे अभ्यर्थी सम्मिलित हो सकते हैं जिन्हें विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, मानविकी, मानविकी, वाणिज्य में स्नातक यानी कि ten plus two plus three यानी कि आपने ट्वेल्थ के बाद जो ग्रेजुएशन 3 साल का होता है, या स्नातकोत्तर यानी कि पीजी कम से कम 50% अंक रहनी चाहिए, ठीक है। लेकिन इसमें बीई और बीटेक वाले भी स्टूडेंट्स फॉर्म फिल कर सकते हैं, लेकिन ये कौन-कौन सब्जेक्ट वाले कर सकते हैं, तो बीई बीटेक वाले देखिए ध्यान से लिखा हुआ है कि विज्ञान और गणित में विशेषज्ञता के साथ कम से कम 55% अंक अथवा इनके समतुल्य कोई अन्य योग्यता है। तो ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट्स कम से कम आपके पास 50% और बीई बीटेक वाले मैथ्स और साइंस के लिए 55% रखा गया है। यह एक एलएनएमयू के द्वारा प्रोस्पेक्टस है, उसी में से आप सभी को मैं बता रहा हूं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसमें, आप सभी को इसमें समझ में आ गया। शिक्षा शास्त्री वाले भी लिखा हुआ है कि प्राप्त किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से शास्त्री या बीए, स्पेशली अगर हम बात करें कि संस्कृत मुख्य विषय के रूप में या समतुल्य परंपरागत परीक्षा में न्यूनतम 50% प्राप्तांक के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। यानी जो शिक्षा शास्त्री है संस्कृत के रूप में रखे, जैसे इंग्लिश के जगह पे संस्कृत, ये 50% होना चाहिए। इन सब के बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा कि ये जितने भी गाइडेंस है फॉर्म फिल करने जा रहे हैं, अब जो आपको मेन मैं मुद्दा पे लेकर चलूँगा जो मैंने बताया था डॉक्यूमेंट से रिलेटेड ये वीडियो है। देखिए ये प्रोस्पेक्टर 2023 का है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये इसमें कुछ नहीं है, आपका ईयर चेंज हो जाएगा, 2024 यहाँ पे लिख जाएगा, ठीक है, यहाँ पे, और सेम प्रोस्पेक्टस रहता है। अगर कुछ भी इसमें कुछ भी अगर अपडेट होता है तो वो जानकारी मैं आप सभी को जरूर दूंगा। हालांकि इसमें कुछ भी अपडेट नहीं होता है, हर साल की बात ये रहता है, बस ईयर आपका। तो जो चीज़ है यहाँ पे name of candidate, father's name, कैसे फॉर्म फिल करना, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखा है। ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर अपना रखिएगा।
और कुछ ज़रूरी चीज़ें ज़रूर बताने वाला हूँ कि वो आपको एग्ज़ाम के समय में बहुत ज़्यादा दिक्कत पैदा करती है, तो उस वीडियो को पूरा देखिएगा। यहाँ पे देखिए, अब जो Documents हैं कि बिहार का मूल निवासी जो दे, दे, दे रखा है इसमें डोमिसाइल ऑफ बिहार, यदि अभ्यर्थी बिहार का मूल निवासी है तो बिहार का चयन करें अथवा अदर का चयन करें, ठीक है। मतलब मान लीजिएगा अगर बिहार के हैं तो आप बिहार कर सकते हैं, अदर वाले भी कर सकते हैं। यहाँ पे बिहार के मूल निवासी नहीं होने की दशा में अभ्यर्थी को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। आवास प्रमाण पत्र अपलोड करें। अब देखिए, इसमें बातें सीधी सी लिखी, लिखी गई है एकदम आसान भाषा में कि अगर आप बिहार के नहीं हैं तो जो जो आरक्षण मिलता है, ठीक है, वो आरक्षण आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें लिखा गया है आवास प्रमाण पत्र आपको अपलोड करना है, ठीक है, यानी कि रेसिडेंस वाला डोमिसाइल ये अपलोड करना है। कैटेगरी है आपका, जितने भी ये कैटेगरी है B C, you are, E B C, ठीक है, अनुसूचित जाति, एस सी, एस टी, ये सब जितने भी हैं ये यहाँ पे दे रखा है। लेकिन एक चीज कुछ लिखा गया इसको समझना जरूरी होगा। कह रहा है यहाँ पे साफ साफ देखिए कि पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग अभ्यर्थी यदि क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं, एक होता है नॉन क्रीमी लेयर और एक क्रीमी लेयर, तो यदि क्रीमी लेयर अंतर्गत आते हैं तो उन्हें इस संवर्ग के आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, ठीक है। बीसी में दो कैटेगरी होती है, ठीक है, ईबीसी में दो कैटेगरी होती है, एक नॉन क्रीमी लेयर और एक क्रीमी लेयर। तो अगर आप क्रीमी लेयर में आएंगे तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, यानी कि 50% से जो आप ग्रेजुएशन किए हैं उसमें अलग अलग कैटेगरी का 5% रिलैक्सेशन मिलता है, 45%, तो आप उसको वो 5% नहीं मिल पाएगा। यहाँ पे बात करते हैं कि वे अनारक्षित के श्रेणी में माने जाएंगे। अभ्यर्थी इनमें से जिस श्रेणी से संबंधित है उसी का उल्लेख अपने आवेदन प्रपत्र में करें। बिहार राज्य सरकार के नियमानुसार आरक्षण अनुमान्य है। बिहार के बाहर के अभ्यर्थी अनारक्षित श्रेणी भरेंगे। साफ साफ लिखा गया है कि आपको बिहार के बाहर वाले भी कई सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर क्या हम बिहार से बीएड कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, कोई आरक्षण नहीं मिलेगा, आप यूआर पे ही फॉर्म फिलअप करेंगे, ठीक है। तो ये कैटेगरी का ये पूरा अच्छे से आप समझ गए। अब यहाँ पे दिव्यांग कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पे यदि अभ्यर्थी दिव्यांग श्रेणी में आते हैं तो इस संवर्ग का लाभ चाहते हैं तो यस यहाँ पे जो फॉर्म फिल करेंगे तो उसमें आप भर दीजिएगा। और एक आपको बोर्ड के द्वारा जो प्रमाण पत्र होगा दिव्यांग का उसको आपको अपलोड करना होगा, ठीक है। साथ ही साथ ये सब पहचान पत्र के लिए क्या दे रखा है, पहचान पत्र के लिए देखिए साफ साफ लिखा है कि जो वोटर आईडी कार्ड होता है, डीएल होता है, यानी driving licence, PAN card, passport, ये सारी चीज़ आप आधार कार्ड भी दे रखा है, ये सब पहचान पत्र में भर सकते हैं। तो जिनके पास अभी डोमिसाइल नहीं है वो बनवा लीजिएगा जरूर, क्योंकि वो अपलोड करना होगा। छः महीने के अंतर्गत होगा तो वो ठीक है, चलेगा। छः महीने से एक साल डेट दिया रहता है उस पर, अगर एक्सपायर हो गया होगा तो आप फिर से बना लीजिए, क्योंकि अभी समय है, इसीलिए ये वीडियो पहले बनाया जा रहा है ताकि आपके पास सही जानकारी पहुंच सके, ठीक है। अब यहाँ पे दे रखा है कि सब कैटेगरी यानी कि अभ्यर्थी सैनिक कर्मचारी कोटा के अंतर्गत आते हैं तो उनको भी लाभ मिलेगा, ठीक है।
एक चीज यहाँ पे लिखा है कि आवेदन भरते समय प्रमाण पत्र अपलोड करें। सैनिक कर्मचारी का कोटा एसएमक्यू का लाभ केवल बिहार निवासी तथा पुत्र एवं अविवाहित पुत्र को ही मिलेगा। लेकिन पूरा पूरा यहाँ पे क्लियर समझ लीजिए कि अदर स्टेट को कुछ भी बेनिफिट नहीं होगा, सिर्फ आपको रिजर्वेशन जो कुछ भी नहीं मिलने वाला है, बस आपको बीएड करना होगा बिहार से। बाकी ये जितने भी चीजें हैं ये सब बिहार के लोगों के लिए है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि कंप्लीट एड्रेस ये तो ठीक है, आप भर सकते हैं, पूरा पूरा भर सकते हैं। अब देखो Documents यहाँ पे मैट्रिक का अंक पत्र अपलोड करना है, मार्कशीट अपलोड करना है, ठीक है, मार्कशीट, ठीक है, मार्कशीट अपलोड करना है। इंटर का भी मार्कशीट आपको अपलोड करना है। फिर आपने ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन पे ही है तो ग्रेजुएशन का तो अपलोड करना ही है, ठीक है, जितने भी इसके मार्कशीट है वो भरना है। फिर आपको अगर आपने पीजी किया है पोस्ट ग्रेजुएट तो वो भी आप डाल सकते हैं, यहाँ पे आप अंक प्रमाण पत्र भी अपलोड करना है, ठीक है। तो यानी कि ग्रेजुएशन का और पीजी अगर किए हैं तो पीजी का, पीजी नहीं किए हैं तो कोई जरूरत नहीं है भरने का, मैट्रिक का, इंटर का, ठीक है, तीन तो आपको भरना ही होगा। बाकी अगर आपके पास पीजी है तो पीजी का भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेगा एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए, यानी कि तीन जिला का नाम आप डाल सकते हैं, जो भी जिला में आप बिलोंग करते हैं वहां पर आप डाल सकते हैं, बाकी के दो अलग से आप डाल सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे, यहाँ पे कोई भी चेंजेस का प्रावधान नहीं है। परीक्षा केंद्र परिवर्तन हेतु आवेदन पत्र किसी भी स्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा परिवर्तन करने के लिए। और शिक्षा शास्त्री के एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो दरभंगा सिर्फ रखा गया है, लेकिन ये 2023 के लिए था। हो सकता है अगर 2024 में बदलाव होगा, नहीं होता है, मैं जो आप लोगों को बता रहा हूँ, तो जरूर आपको अपडेट मिलेगा। ये वीडियो बनाने का मकसद बस यही है कि आपको फॉर्म फिल करने से पहले सभी जानकारी हो जानी चाहिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप सब कुछ जो भी डिक्लेरेशन दे रखा होगा उसको पढ़ लीजिएगा, यानी एक्सेप्ट वगैरह करके फिर आगे भर देना है, ठीक है। इसमें मेन चीज जो मैं बता रहा था आप लोग को वो क्या रखना है, देखिए ये जो नोट टू लिखा है, ठीक है, नोट टू में ऑनलाइन आवेदन पत्र के प्रिंट आउट के मूल प्रति या छाया प्रति, ये ध्यान रखना है कि उसका आप क्या कीजिएगा, प्रिंट आउट जरूर निकाल लीजिएगा जो आपने आवेदन किया है, ठीक है। तो क्योंकि आगे आपको ये काम करेगा, ये नहीं कि आप फॉर्म फिल कर दे उसके बाद गुम हो गए, इसको प्रिंट आउट करवा के तुरंत ही निकाल के रख लीजिएगा। तो इतने सारी चीज़ें आपको काम करना है, मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन का, ठीक है। और ये आपका डिस्ट्रिक्ट जो है जहाँ पे एग्जाम सेंटर का कोड दे रखा है, यही इसमें से तीन आपको डाल देना है, ठीक है। और आपको फिर एडमिट कार्ड जो है एग्जाम का पैटर्न है ये दे रखा है, पंद्रह क्वेश्चन है, ठीक है, इंग्लिश के लिए। और शिक्षा शास्त्री अगर लेंगे तो पंद्रह क्वेश्चन ये रहेगा, ठीक है, मतलब दोनों में से कोई एक ही रहेगा। शिक्षा शास्त्री के लिए सिर्फ ये है। और यहाँ पे जनरल हिंदी पंद्रह, लॉजिकल रीजनिंग यानी कि पच्चीस और जनरल अवेयरनेस चालीस, ठीक है। और टीएलई यानी teaching learning environment in school पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये जो अनारक्षित श्रेणी है उनके लिए 35% यानी कि 42 अंक लाना होगा। टोटल क्वेश्चन कितना हो गया, 120 क्वेश्चन में आपको 120 मार्क्स हो गया, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का, तो 120 क्वेश्चन में 42 अंक लाना होगा। ये क्वालिफाई के लिए है, सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है, क्वालिफाई के लिए। ये नहीं कि आप इतना ला दिए तो आपको कॉलेजेस मिलने में आसानी होगी, नहीं, ये क्वालिफाई मार्क्स है 35%। यही जो आरक्षण है, ठीक है, आगे जो दे रखा है S C, S T, B C, E B C वालों को 30% लाना होगा। यही 5% जो होता है वो आरक्षण आपको अदर स्टेट वाले को नहीं मिलेगा, ठीक है, अदर स्टेट वालों को 5% आरक्षण नहीं मिलेगा, ठीक। तो यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करते हैं 36 अंक लाएंगे तो आप क्वालिफाई करेंगे, ठीक है, क्या करेंगे, क्वालिफाइंग करेंगे, जिसमें S C, S T, B C, E B C, W B C, E W S सब आएंगे, ठीक है। यानी कि पिछड़े वर्ग के महिलाओं भी हैं, डब्ल्यू बी सी वो भी आएंगे, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, ठीक है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी, ठीक है, आप लोग जरूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और जितने भी स्टूडेंट्स फॉर्म फिल करने जा रहे हैं तो ये सब कुछ डॉक्यूमेंट्स तैयार रखिएगा, क्योंकि फॉर्म का फिल जब 9 अप्रैल से स्टार्ट होगा तो आप लोग पूरे डॉक्यूमेंट्स के साथ रहिएगा ताकि कोई दिक्कत नहीं होगा। फॉर्म फिल करने का 1000 रुपया लगेगा जनरल के लिए, और ओबीसी बीसी कैटेगरी 750, एससी एसटी यहाँ पे 500 रुपया लगेगा। और यहाँ पे शुल्क केवल पेमेंट गेटवे के माध्यम से, मतलब वो जो भी है डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड जिससे देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं। चलिए फिर, तो ये जानकारी कैसी लगी, थैंक यू सो मच आप सभी का। मिलते हैं अनदर अपडेट में। Bye bye, take care.